नमस्कार, आप सभी का AGAINST CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे सूचना अधिकार अधिनियम आरटीआई एक्ट के तहत यदि आपने द्वितीय अपील दायर किया है और उसमें कुछ कमियाँ हैं, कुछ त्रुटियाँ हैं, तो किन किन आधारों पर आपका द्वितीय अपील आवेदन खारिज किया जा सकता है, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। बिना स्किप किए हुए इस वीडियो को अवश्य देखें, जिससे आपका द्वितीय अपील खारिज ना हो जाए और आप अपने द्वितीय अपील करते समय इन बारह बिंदुओं पर आप ध्यान रखेंगे, जिससे आपका द्वितीय अपील स्वीकृत होकर उस पर सुनवाई किया जा सके और दोषी लोक सूचना पदाधिकारी पर कार्रवाई किया जा सके। यह मैंने एक द्वितीय अपील दायर किया था जिनमें कुछ कमियां थीं जिन्हें अस्वीकृत कर दिया गया। आशा है आप लोग भी ऐसी कमी ना करेंगे, आप लोग ध्यान रखेंगे। यह मेरा नाम और पता है। यह सूचना आयोग, बिहार सूचना आयोग से दिया गया है। इसमें बारह बिंदुओं हैं। हालांकि सारे बिंदुओं पर मैं ठीक से आवेदन कर पाया था, लेकिन कुछ कारणवश कुछ विलंब हो गया था, जिसके कारण है द्वितीय अपील समास द्वितीय अपील आवेदन समय सीमा के अंदर दायर नहीं किया है कहकर यह अपील खारिज कर दिया गया है। तो वह कौन बारह बिंदु हैं, आप लोग प्रत्येक को ध्यान रखें और अपना द्वितीय अपील करते समय इन पर अवश्य ध्यान रखकर द्वितीय अपील दायर करें। पहला है, मूल सूचना आवेदन प्रपत्र को की छाया प्रति संलग्न नहीं है, स्वअभिप्रमाणित नहीं है या प्रथम अपीली आवेदन प्रपत्र छः की छाया प्रति संलग्न नहीं है, स्वअभिप्रमाणित नहीं है या किसी द्वितीय अपील आवेदन हस्ताक्षरित नहीं है। दूसरा है, संबंधित लोक सूचना पदाधिकारी या प्रथम अपीली पदाधिकारी के समक्ष आवेदन दायर किए जाने वाले पावती रसीद या उससे डाक कुरियर किसी अन्य संपुष्ट माध्यम से भेजने के साक्ष्य की छाया प्रति संलग्न नहीं है। तीसरा, न तो अपील शुल्क का भुगतान किया गया है, न ही आवेदन के गरीबी रेखा से नीचे होने से संबंधित प्रमाण पत्र बीपीएल प्रमाण पत्र के छाया प्रति संलग्न है। चौथा, इस आशय से स्वघोषणा संलग्न नहीं है कि प्रस्तुत द्वितीय अपील के संबंध में पूर्व में आपके द्वारा आयोग में कोई अन्य द्वितीय अपील दायर नहीं किया है और यह मामला किसी अन्य न्यायालय, न्यायाधिकरण, प्राधिकरण के समक्ष लंबित नहीं है। पांचवा है, द्वितीय अपील मूल सूचना आवेदन या और प्रथम अपील आवेदन की छाया प्रति पठनीय नहीं है। छठा, एक से ज़्यादा मूल आवेदन या प्रथम अपील आवेदन संलग्न किया गया है जो स्वीकार्य नहीं है।
सात में है, मूल सूचना आवेदन दायर करने के बाद प्रथम अपील आवेदन दायर किए बिना सीधे द्वितीय अपील दायर किया गया है। आठवां है, प्रथम अपील आवेदन पर निर्णय प्राप्त होने की समय सीमा समाप्त होने के पूर्व ही द्वितीय अपील दायर किया गया है। नौवां है, मूल सूचना आवेदन एवं प्रथम अपील आवेदन एक ही पदाधिकारी के समक्ष दायर किया गया है या सक्षम पदाधिकारी के समक्ष दायर नहीं किया गया है। दसवां है, मूल सूचना आवेदन या प्रथम अपील आवेदन वास्तव में किस लोक प्राधिकार के समक्ष दायर किया गया है या किस लोक सूचना पदाधिकारी को संबोधित है या स्पष्ट और उल्लिखित नहीं है। ग्यारहवां है, द्वितीय अपील केंद्रीय सूचना आयोग के क्षेत्राधिकार से संबंधित है। बारह में अन्य त्रुटियां हैं, मैंने ग्यारह को सही सही कर दिया गया था। बारहवां में है कि थोड़ा सा समय सीमा का विलंब हो गया था, ध्यान रखेंगे। या तो प्रपत्र क दायर करने के नब्बे दिन के अंदर आपको द्वितीय अपील दायर कर देनी चाहिए या प्रथम अपीलीय पदाधिकार के आदेश के नब्बे दिन के अंदर आप द्वितीय अपील दायर कर सकते हैं। बिहार राज्य सूचना आयोग में एक और भी कारण है जिसे दायर कर अस्वीकृत कर दी जाती है, जिसमें है कि आपने चार एक स्वलिखित पता, अपना स्वलिखित पता चार जगह चार फॉर्मेट में डालना है। यह बिहार राज्य सूचना आयोग का अपना अलग सा नियम है, इस कारण भी द्वितीय अपील को खारिज कर दिया जा रहा है। इसलिए आप लोग इन बारह बिंदुओं में से हर एक बिंदु को स्पष्ट करते हुए अपना द्वितीय अपील दायर करेंगे। आशा है आप लोग अच्छी तरह समझ गए होंगे और इस बारह बिंदुओं पर अवश्य ध्यान रखेंगे। जो अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर लें तथा इसे इतना शेयर करें कि हर किसी को इसकी जानकारी आसानी से मिल सके और वो अपना द्वितीय अपील दायर कर आरटीआई के तहत वांछित सूचना प्राप्त कर सके। जय हिंद।